मार पीट कर गंबी रूप से गायल करने के मामले में पुलीस ने एक व्यक्ति को गिरिफतार किया हैं जबकि पुलीस ने मुकदमे में धारा 307 की बड़ोत्री भी की हैं बता दे की जसपूर खुर्द निवासी नरेश ने खाना आई टी आई में 14 नमबर 2020 की रातरे को उसके पुत्र नितीन को अज्याद व्यक्तियों ने मार पीट कर गंबी रूप से गायल कर दिया था जिसको लेकर उसने थाना आई टी आई में अभियोग पंजिकरत करवाया थ पुलिस ने मामला दर्ज कर जाज प्रारम कर दी है नवभारस अमाचार काशितपूर उत्राखंडे से अनिल कुमार गुरू आपस में हो गई थी जिस पर उतने जो है गले में उसके चोट मार दी थी जिस आधार पर मेडिकल और बयानों के आधार पर 307 का इजापा किया गया मुकदमे में और इसका जब पता किया गया तो विकास पुत्र भीम सेन जिनकी आपस में इनकी रंजिश चल रही थी किसी उगात को लेके जगड़ा हुआ तो उसने उसका गला काड़ दिया जिसको आज गिरफतार किया गया है ग्रफतार कर जेल गया है